नमस्कार आपका स्वागते राजनामा टीवी पे मैं पुखनम आपके साथ हेक्टर जुई परमार ने बार्बी फिल्म में आपपतेजनिक शब्दों के इस्तिमाल के खिलाफ नाराजगी जाहिर की है उन्हें सोशल मीडिया पर फिल्म में दिखाये गए आपतेजनिक सीन और फिल्म की लैंगवेज को लेकर नोट भी शेयर किया है जुई ने ये भी पता है कि वो अपनी दस साल की बेटी के साथ फिल्म देखने गई थी लेकिन फिल्म में इस तरह की लैंगवेज का अस्तमाल किया गया है कि उन्हें 15 मिनिट में ही थीटर से बाहर आना पड़ा क्योंकि वो अपनी बेटी को इस तरीके का कंटेंट नहीं दिखाना चाहती थी नोट में जुई परमान ने लिखा है कि ये फिल्म बच्चों के देखने लायक नहीं है वोने ये भी कहा कि बार्भी फिल्म में ऐसी चीज़े शामिल करके फिल्म मेंकर्स ने बार्भी की इमेज खराब कर दी है जुई ने नोट में लिखा है आप में से कई लोग मेरी बातों से आशायद सायमत नहों कुछ लोगों को ये सुनकर गुसा भी आ सकता है लेकिन आज में एक परेंड होने के नाते आपके साथ बार्भी फिल्म के बारे में कुछ शेयर करना चाती हूँ वो गलती ना करें जो मैंने की है और प्रीज अपने बच्चों को बार्भी दिखाने ना ले जाए आखिर बच्चों के लिए बार्भी का कंसेप्ट क्यों खराब किया कैस फिल्म गों किसी ऐसे तरीके से नहीं बढ़ाया जा सकता था कि बच्चे अपनी पूरी फैमिली के साथ फिल्म देख सके काश मैं अपने मंज इस फिल्म की मेमोरी मिटा पाती और इसी बार्भी की कंसेप्ट विश्वास कर पाती जिसे मैं बच्चपन से अब तक देखती आई हूँ काश मैं ये फिल्म अपनी बेटी के साथ देख पाती जो बार्भी की फैन है इसी के साथ बने रे राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद